विजा कोई मतलब मजदूर गैं मर जाएओ बूका मर जाएज अपने टीवी पे देखा को जा कभी आपने इनके अपने के एंकरों को बेरोज़गारी बारे में बोलते हुए देखा मेंगाई के बारे में किसानों के बारे में ना क्योंकि ये ये अच्छा इनकी गलती नहीं है जो बिचारी यहां खड़े है इनकी गलती नहीं है क्योंकि इनका हां एक दो आजाद हो सकते हैं मगर बाकी गुलाम है आजकल के हिंदुस्तान में आजकल के हिंदुस्तान में पता नहीं लगता कौन सा कौन सा मीडिया वाला आजाद है कौन सा गुलाम है तो यह आपकी बात तो कभी करते नहीं हैं, तो मैंने एक बात चेक की, मैंने का देखो देखते हैं, तो यह जो मीडिया कमपनीज है न, इनके मालिकों की मैंने लिस्ट निकाली, मैंने का मैं देखता हूं ये हैं कौन लोग उनकी लिस्ट निकाली और इनके जो एंकर्स हैं बड़े बड़े एंकर्स हैं नाम आप जानते हो उनकी लिस्ट निकाली और आप हैरान हो जाओगे लिस्ट में एक दलित नहीं था एक आदिवासी नहीं था एक OBC नहीं था एक गरीब जनरल कास का नहीं था यह आपके हैं नहीं 90% हिंदुस्तान का तो एक भी आदमी नहीं है नहीं पिछड़े वर के कितने लोग हैं हिंदुस्तान चुप होगा है सब अच्छा हिंदुस्तान में दलित कितने 15% आदिवासी कितने 8% पिछड़े वर के लोग कितने कोई नहीं जानता मगर कम से कम 50% कम से कम पचास पंदरा और आठ कितने हुए तेहत्तर उसमें 15% माइनोरिटी जोड़ दीजे और 5% गरीब जेनरल कास जोड़ दीजे कितने हुए 90 प्लस हो गए 90% अबादी में से एक आदमी नहीं मिलेगा आपको मीडिया में एक नहीं है यह आपके हैं ही नहीं यह अधानी के हैं यह मोधी के हैं यह अमभानी के हैं यह आपकी बात थोड़ी करेंगे अच्छा ठीक है मीडिया छोड़ो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 200 कंपनी के लिस्ट निकाली मैंने उसमें बता दू उस लिस्ट में उनके मालिकों की लिस्ट में मुझे बता दो मराथा कितने धनगर कितने खटी कितने यादव कितने बता दो जीरो जीरो पचास परसेंट में से कोई नहीं पंदरा परसेंट में से कोई नहीं आठ परसेंट में से कोई नहीं 90% में से कोई नहीं सारे के सारे senior management में कोई नहीं अच्छा पता नहीं शायद हिंदुस्तान के 90% लोग के हैं नहीं हमें media नहीं चाहिए हमें हिंदुस्तान का corporate India में भी भागिदारी नहीं चाहिए तो ठीक है फिर सरकार को देखते हैं कि हिंदुस्कान की सरकार को 90 लोग चलाते हैं आये सबसर हैं बजट को वो बाटते हैं हर रुपिया बजट का कहां जाता है वो निड़ने लेते हैं 90 लोग लेते हैं महराष्टा में कितना पैसा जाएगा सरकों में कितना जाएगा सेना को कितना मिलेगा अगनेवीर होगा या नहीं होगा ये सारे के सारे निन्ने ये 90 लोग लेते हैं मुझे बताओ 90 में से पिछड़े वर्क के कितने तीन दलित कितने एक आदिवासी कितने एक और अगर आप बात समझना चाहते हो तो अगर हिंदुस्तान की सरकार बजट में 100 रुपे खर्च करती है तो OBC दलित आदिवासी अफसर 6 रुपे 10 पैसे का निन्ने लेते हैं आपकी अबादी 90 परसेंट आपकी भागिदारी 100 में से 6 रुपे 10 पैसा और पर नरेंद्र मोधी 24 गंटे गूमता रहता है कहता है कि मैं OBC हूं और मैंने जाती जनगर्णा की जैसे बात छेड़ी यह इसको बठाया गया है जैसे ही मैंने कहा कि देश में जाती जनगर्णा होना चाहिए देश का एकसरे होना चाहिए दूद का दूद पाने का पानी होना चाहिए नरेंद्रबोधी कहते हैं हिंदुस्तान में तो कोई जात है ही नहीं दो ही जात हैं एक अमीर है और एक गरीब है अच्छा अगर दो ही जात हैं तो भाईया आप कहा के OBC बन गए तो जैसे हमारी सरकार बनेगी जाती जनगरना हम पूरे देश में करवा देंगो और एकनोमिक सरवे और संस्ताओं का सरवे मतलब किसके पास कितना धन है पिछडों के पास कितना धन है पिछडों की क्या भागिदारी है हर वर की अबादी कितनी है भागीदारी कितनी है मीडिया में कितने है कॉर्परेट इंडिया में कितने है प्राइवेट हस्पताल के मालिकों में कितने है ये काम हम करेंगे अब जैसे ही मैंने ये देश के एक्सरे की बात की वो नरेंद्र मोधी का अपने लग गया जैसे ही मैंनो उसकी आदत है जैसे उसको डर लगता है न वो जूट बोलना शुरू कर देता है जैसे ही उसको डर लगता है वो कभी पाकिस्तान के बात करेगा कभी चाइना के बात करेगा तो एक के बाद एक एक बाद एक एक बाद एक जूट बोल रहा है मगर इस बार नहीं निकल पाएगा पता नहीं आपने सुना नहीं सुना वो एक योजना लाए इलेक्टोरल बॉंड्स वाली सुनिया आपने उसमें क्या किया सबसे पहले कहते हैं कि इलेक्टोरल बॉंड्स से हिंदुस्तान में जो बरश्टा चार है वो खतम होगा और फिर क्या किया कहते हैं कि जो भी पैसा देना चाहता है किसी भी राजनेतिक पार्टी को बिना नाम दिखाए पैसा दे सकता है सुप्रीम कौट ने का भईया ये तो कानूनी नहीं है इसको रद करो और सुप्रीम कौट ने उनकी स्कीम को रद कर दिया उसके बाद नरेंद्र मोदी और सरकार जिन लोगों ने उनको पैसा दिया उनके नाम नहीं रिलीस करना चाहरी सुप्रीम कौट ने का भईया जिन्होंने आपको पैसा दिया उनके नाम दो और कौनसी तारीक पर पैसा दिया वो बता दो स्टेट बैंक पर दबाव डाला वो ये information release नहीं कर रहे थे फिर information release होती है पता लगा एक दिन किसी company पर CBI की raid होती है कुछी दिन बाद वो ही company बीजेपी को करोरो रुपए देती है CBI की inquiry खत्म हो जाती है बड़ा contract दिया जाता है हजारों करोर रुपए का contract दिया जाता है और contract मिलने के 10-15 दिन बाद वो company बीजेपी को हजारों करोर रुपए पकड़ा देती है सड़क पे जो extortion का जाता है न जो सड़क पे extortion गुंडे extortion करते हैं न यह यह उन्होंने international level शुरू कर दिया है और जनता से कह रहे हैं कि मैं राजनेतिक funding के system को साफ कर रहा हूँ आप कैसे साफ कर रहे हो अगर आप साफ कर रहे होते तो आप कहते भाईया जो भी पैसा दे रहा है नाम सामने एको कौनसे दिन दिया किस ने दिया हिंदुस्तान की पब्लिक को बताओ मगर नहीं मगर देश समझ गया है और जैसे मैंने आपको शुरूआत में कहा लड़ाई सम्विधान को बचाने की है और अगर नरेंद्र मोधी अरब पतियों को पैसा दे सकता है उनका करजा माफ कर सकता है तो कौंग्रेस हिंदुस्तान की महिलाओं को हिंदुस्तान के युवाओं को हिंदुस्तान के किसानों को पैसा दे सकती है और देगी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद